Hello friends, welcome to amazing kitchen recipes. तो आज इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी साथ में इंस्टेंट बनने वाला gajar ka halwa बनाने की रेसिपी लेकर के आई हूँ। तो चलिए बनाते हैं gajar ka halwa. उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो यहाँ पे gajar ka halwa बनाने के लिए मैं वन के जी गाजर ले रही हूँ। गाजर को मैंने अच्छे से वॉश करके पील कर लिया है। अब आप चाहें तो गाजर को कद्दूकस कर लें या छोटे छोटे पीसेस में कट करें या मेरी तरह इस तरीके से चॉपर में गाजर को चॉप कर लें। तो जो भी मेथड आपको इजी लगे आप उस मेथड से गाजर को चॉप या कद्दूकस कर सकते हैं। आप चाहें तो ग्राइंड भी कर सकते हैं। तो बस अब मैं गाजर को इस तरीके से चॉप कर लूँगी और ये बहुत ही इंस्टेंट हो जाता है, इसलिए मैं चॉप करके ही अक्सर बनाती हूँ। तो ये देखिए गाजर अच्छे से चॉप हो गई है। इसी तरीके से करके मैंने पूरी गाजर को चॉप कर लिया है। अब यहाँ पे मैं एक प्रेशर कुकर ले रही हूँ। इसमें मैं टू टेबल स्पून घी डाल रही हूँ और फ्लेम मैंने ऑन कर ली है। तो घी को थोड़ा गर्म होने देंगे। तो जब घी थोड़ा गर्म हो जाएगा तब अब इसमें मैं गाजर ऐड करूँगी जो मैंने चॉप करके रखी थी। और फ्लेम मैंने अभी हाई ही रखी है क्योंकि मैं प्रेशर कुकर में हलवा बना रही हूँ और प्रेशर कुकर काफ़ी हैवी बॉटम का होता है, तो आप फ्लेम हाई रख सकते हैं, बट आपको लगातार चलाते रहना है, लगातार स्टिर करते रहना है। और बस अब इसे अच्छी तरीके से फाइव टू सिक्स मिनट तक भून लेंगे। तो बस ये जो गाजर है ये बहुत अच्छे से भुन गई है। तो अब मैं इसमें शुगर ऐड करूँगी। तो यहाँ पे मैं वन कप शुगर ऐड कर रही हूँ। आप अपने स्वाद अनुसार शुगर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे। अब शुगर और गाजर मिल करके पानी को रिलीज़ करेंगे। इससे गाजर जो है बहुत अच्छे से कुक हो जाएगी। तो बस अब प्रेशर कुकर की लिड लगाएंगे और थ्री ब्रिसल आने तक मीडियम हाई फ्लेम में हम गाजर को अच्छे से कुक कर लेंगे। तो बस इस तरीके से आपको गाजर को कुक करना है, बहुत ही इंस्टेंट से कुक हो जाती है। तो बस थ्री ब्रिसल्स आ गए हैं और मैं फ्लेम को कर रही हूँ ऑफ और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। यहाँ पे मैंने पैन में एक बड़ा चम्मच घी ऐड किया है और यहाँ पे मेरे पास कुछ मिक्स ड्राई फ्रूट्स हैं, कुछ चॉप किए हैं मैंने, कुछ मैंने साबुत लिए हैं। तो बस अब इन्हें बिल्कुल लो फ्लेम में भून लेंगे।
तो आप अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं, ये आपके ऊपर है आपको कितने ड्राई फ्रूट्स उसमें डालने हैं। तो यहाँ पे जो ड्राई फ्रूट्स हैं बहुत अच्छे से रोस्ट हो गए हैं, मैं इन्हें निकाल लूँगी। और चलिए चेक करते हैं। तो ये जो गाजर है देखिए ये भी बहुत अच्छे से कुक दिख रही है। तो ये देखिए गाजर बहुत अच्छे से पक गई है, सॉफ्ट हो गई है। तो बस फ्लेम मैंने फिर से ऑन कर ली है और मैं इसमें वन कप मलाई ऐड कर रही हूँ। और ये घर की मलाई है, आप चाहें तो अमूल की भी डाल सकते हैं जो फ्रेश क्रीम आती है। और अच्छी तरीके से अब मिक्स करेंगे। मैं यहाँ पे मिल्क का यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि मिल्क को जब हम रिड्यूस करते हैं तो काफ़ी टाइम लगता है। और जब हम मलाई से इस तरीके से हलवा बनाते हैं तो काफ़ी टेस्टी होता है हलवा। तो बस अच्छी तरीके से अब भूनेंगे। फ्लेम मैंने हाई ही रखी है। और अब इसमें मैं ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर रही हूँ जो मैंने रोस्ट करके रखे थे। साथ में जो घी है ड्राई फ्रूट्स का वो भी आपको इसमें डाल देना है। इसीलिए मैंने थोड़ा ज़्यादा घी में ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट किया था। तो घी हलवे में आप अपने स्वाद अनुसार ऐड कर सकते हैं। मैं थोड़ा ज़्यादा ऐड करती हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा ज़्यादा पसंद है। अब इसी के साथ में मैं इसमें इलायची पाउडर भी ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से इलायची पाउडर को क्रश करके लिया हुआ है और साथ में जो छिलके हैं वो भी मैं ऐड कर दूंगी अभी, और बाद में मैं छिलकों को हटा लूँगी। इससे क्या होता है कि बहुत अच्छा एरोमा आता है हरी इलायची का। अब अच्छे से मिक्स करेंगे और इसी के साथ में मैं वन टेबल स्पून घी और ऐड कर रही हूँ इसमें। और बस अब बहुत अच्छी तरीके से हलवा को भूनना है आपको, लगातार स्टिर करते हुए। धीरे धीरे आप देखेंगे कि हलवा का जो कलर है वो भी चेंज होने लगेगा। अब मैं इसमें थोड़ा सा मावा भी ऐड कर रही हूँ। तो मावा मेरे पास रखा हुआ था इसलिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास मावा ना हो तो आप थोड़ी और ज़्यादा मलाई इसमें ऐड करें। जैसे मैंने वन कप डाली है तो आप one and one fourth cup या one and one half cup भी मलाई इसमें ऐड करेंगे तो भी आपका हलवा बहुत टेस्टी बनेगा। तो बस ये जो हलवा है ये बहुत अच्छी तरीके से भुन गया है। तो चलिए अब गर्मा गर्म हलवा को सर्व करते हैं। तो ये देखिए कलर भी कितना अच्छा आया है, देखने में ही लग रहा है कि ये कितना यमी है, खाने में और ज़्यादा लगेगा। तो बिल्कुल आप भी इसी तरीके से हलवा बनाइए, सबको बहुत पसंद आएगा।
मैं थोड़ी सी इसमें पिस्ताशियो भी गार्निशिंग कर रही हूँ। तो आप इसे ट्राई ज़रूर करें, आपको बहुत पसंद आएगा, साथ में बहुत इंस्टेंट बनता है। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो आप हमारे चैनल को कर लें सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट, और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank you for watching video.